नमस्कार, मैं dr Dhruv एक बार फिर से lifestyle disease prevention YouTube channel की तरफ से आप सब लोगों का अभिवादन करते हुए, हमारे कई मित्रों ने सजेशन किया social media पर कई सारे फोटोग्राफ देखने के बाद कि लोग इन दिनों में बहुत ज़्यादा घूम रहे हैं। तो आज हमारा टॉपिक रहेगा शुक्रवार कोविड रिलेटेड टॉपिक। तो आज हम बात करेंगे, क्या आपके बच्चे की उम्र 18 साल से कम है? Is your child's age less than 18? Then you have to be cautious. घर में अगर कोई भी 18 साल की उम्र से कम उम्र का बच्चा है तो आज का वीडियो आपके लिए है। क्या कहना चाहते हैं हम, क्या प्रॉब्लम्स है 18 साल की उम्र के से छोटे बच्चों के? सबसे पहली बात, ये वो एज ग्रुप है जिनको अभी तक वैक्सीन नहीं मिली है। 18 साल से कम उम्र का किसी भी बच्चा आज तक वैक्सीन नहीं ले पाया है, भारत की बात करते हैं। दूसरा प्रॉब्लम यह है कि इस वक्त हमें यह भी नहीं मालूम कि कब इस उम्र के बच्चों की दोनों वैक्सीन या वैक्सीन का फुल डोज खत्म होगा, क्योंकि इस वक्त हमें मालूम नहीं है कि उन लोगों के लिए कौन सी वैक्सीन भारत में लॉन्च होने वाली है। सो covid 19 का संक्रमण होने के खतरे से वो लोग ससेप्टिबल है, उनको ये खतरा रहेगा और कब तक रहेगा हमें मालूम नहीं है। पेरेंट्स, 18 साल की उम्र से छोटे बच्चे जिनके हैं, ऐसे पेरेंट्स ये बहुत आत्मविश्वासी है क्योंकि उनकी दोनों वैक्सीन हो गई है ज्यादातर लोगों की, और इनके कारण उन लोगों में ऐसा विश्वास आ गया है कि हम हर जगह पर घूम फिर सकते हैं। उनको ऐसा होता है कि अब हमें कोविड नहीं होने वाला है, चलो संभाल कर घूमेंगे पर घूमेंगे। साल डेढ़ साल से घर में बैठे हुए हैं, चलो खाना खाने के लिए जाते हैं, घूमने के लिए जाते हैं। और अगर आप social media ढूंढोगे तो यही चीजें, यही फोटोग्राफ्स, यही बातें पूरी social media में दिखाई दे रही है। स्कूल्स भी ओपन हो रहे हैं, 9 10 11 कक्षा के स्कूल्स ओपन हो गए ज्यादातर राज्यों में, और उससे छोटी कक्षा वाले स्कूल्स भी ओपन होंगे सुनर और लेटर। कॉलेजेस भी ओपन हो रहे हैं, फिजिकल प्रेजेंस चालू हो गई है और ट्यूशन क्लासेस भी ओपन हो रहे हैं।
हम मानते हैं कि ज़्यादातर बच्चे पेरेंट्स की सम्मति के बाद ही स्कूल, कॉलेज या ट्यूशन क्लास पे जाएँगे, पर इनमें से कई होंगे जो ट्यूशन क्लास, कॉलेज या स्कूल से सीधे घर वापस नहीं आएँगे। स्कूल के बाहर, कॉलेजेस के बाहर या ट्यूशन क्लासेस के बाहर खड़े होके बातें करेंगे, क्योंकि वो भी अपने मित्रों से करीबन 12 महीने से नहीं मिले हैं, ऑनलाइन ही मिले हैं। तो ये खतरा है। जब ये लोग खेलेंगे, बच्चे बच्चे वैसे भी खेल रहे हैं, ऐसा नहीं है कि ये सब बच्चे कोविड के संक्रमण के सभी नियम का पालन कर रहे हैं। वैसे भी बच्चे सोसाइटी में, मोहल्लों में, शहरियों में खेल रहे हैं। स्कूल कॉलेज में जाके, ट्यूशन क्लास में जाके ये लोग थोड़ा और ज़्यादा खेलेंगे, ट्यूशन पूरा होने के बाद, स्कूल पूरा होने के बाद। और हम जानते हैं कि जब बच्चे, खासतौर से 18 साल के कम उम्र के बच्चे जब खेलते हैं तो कितनी प्रॉक्सिमिटी से खेलते हैं, कितने कम आके खेलते हैं और किसी भी तरह के रूल्स उनको लागू नहीं होते हैं। टीनेज किड्स जो 13 से 18 साल की उम्र के बच्चे हैं, वो लोग रेस्टोरेंट में या कहीं और पर भी क्लोज डोर मीटिंग करने वाले हैं, कर रहे हैं। और ये क्लोज डोर मीटिंग अब स्कूल और कॉलेज खुलने से और भी ज़्यादा हो जाएगी, क्योंकि स्कूल कॉलेज छूटने के बाद या फिर पहले ये बच्चे डेफिनेटली रेस्टोरेंट में जाके मिलने वाले हैं। सो खतरा बढ़ रहा है, वैक्सीन नहीं मिली है, खतरा बढ़ रहा है। पेरेंट्स बच्चों को लेकर बाहर घूम रहे हैं, बच्चे अपने आप बाहर घूम रहे हैं, बच्चे खेल रहे हैं और उनको वैक्सीन नहीं मिली है, टीका नहीं लगा है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ कोविड का खतरा है, इन बच्चों को मीजल्स से लेकर इन्फ्लुएंजा तक सभी रोगों का खतरा है और वो सीजन आ रही है। भारत में वो सीजन साधारणतः अगस्त सितंबर के बाद चालू होती है, तो वो सीजन भी आ रही है। बारिश के दिन है और मच्छर से होने वाले रोग बहुत ज्यादा होते हैं। पिछले वीडियो में भी हमने देखा mosquito borne diseases, malaria, chikungunya, dengue. और हम सब जानते हैं जब बच्चे और बच्चों के माँ-बाप घूमने के लिए जाते हैं या फिर इन दिनों में तो एक नई फैशन हो गई है, स्कूल कॉलेजेस में भी बच्चे शॉर्ट पहन के जाते हैं। कई बच्चे हमें दिखाने के लिए जब आते हैं, खासतौर से कॉलेजेस में, तो हम देखते हैं कि वो शॉर्ट पहन के आ रहे हैं। खतरा, क्योंकि ये मॉस्किटो बॉर्न डिजीजेस का समय है। आपने अगर फुल स्लीव के बदले हाफ स्लीव का शर्ट या शॉर्ट पहनी है तो आपको मच्छर काटने के बहुत ज्यादा चांसेस है।
और मलेरिया, चिकनगुनिया, डेंगू तीनों पूर्व बहार में खिले हुए हैं, खासतौर से गुजरात में, खासतौर से अहमदाबाद में। और हम सब जानते हैं ये बच्चे 18 साल की कम उम्र के बच्चे मास्क को तो कोई वजूद ही नहीं दे रहे हैं। गलत बात है, पर ये हम देख रहे हैं। आप social media ढूंढोगे, एक भी बच्चा 18 साल की उम्र से कम का मास्क के साथ फोटोग्राफ में दिखाई नहीं देगा। जो भी वो कर रहा है, खेल रहा है, रेस्टोरेंट में है, जो भी अपना स्टेटस रख रहा है, हर जगह पे वो बिना मास्क को है। और भी प्रॉब्लम्स है। हम ये मान रहे हैं कि कोविड 18 साल के नीचे की उम्र के बच्चों के लिए खतरनाक नहीं है। सही भी है, ज्यादातर ऐसा देखा गया है। पर याद रहे, कोरोना वायरस ने ये सब किताबें नहीं पढ़ी है, कोरोना वायरस ने ये सब स्टडीज नहीं पढ़े हैं, कोरोना वायरस को पता नहीं है कि उसे कैसे बिहेव करना है। Corona virus can behave any ways. वो ऐसा नहीं है कि वो टेक्स्ट बुक को फॉलो करेगा। म्यूटेशन होगा, संक्रमण होगा, तो बच्चों में भी ये खतरनाक साबित हो सकता है। अगर हम ये मान के चले कि इस एज ग्रुप में ये रोग हमेशा माइल्ड होगा, तो ये हमारी सबसे बड़ी गलती होगी। याद रहे, 18 साल की कम उम्र के बच्चों में ये रोग माइल्ड देखा गया है, हॉस्पिटलाइजेशन के चांसेस कम है, डेथ के चांसेस कम है। पर इंपॉर्टेंट चीज, ये चांसेस जीरो नहीं है। 100 बच्चे संक्रमित होते हैं तो करीबन 5 को अस्पताल में भर्ती होना पड़ता है, उसमें से एक को सीरियस डिजीज भी होता है, आईसीयू में भी रखना पड़ता है। So it's not that mild disease. पता नहीं किसका बच्चा 100 में से 5 में आएगा। ये कोई सीबीएसई के एग्जाम नहीं है कि पहले 5 में आने पर हमें गौरव होगा। अगर ये उन 100 में से 5 में आया जिनमें कॉम्प्लिकेशन होने वाले हैं, तो हमें पूरी जिंदगी अपने किए पर बहुत पछतावा होगा। और इसीलिए message to the parents, क्या मैसेज है पेरेंट्स को? नंबर 1, बच्चों को मास्क और 6 फुट की दूरी का महत्व समझाइए। उनको बिठाइए अपने पास, आधा घंटा समझाइए कि ये बहुत जरूरी है, टेक it seriously.
नंबर टू, जो भी मास्क बच्चे पहने रेगुलरली पहने, बाहर जाके नाक के नीचे ना आ जाए वो ख्याल रखें, प्रॉपरली पहने। और इसके लिए ये भी जरूरी है कि आप सब अपनी नॉर्मल लाइफ पे वापिस आ जाइए, जो पहले करते थे वो कीजिए, पर याद रखिए कि चिल्ड्रन आर not protected, इसलिए carelessly मत घूमिए। रेस्टोरेंट में, रोड पे, दुकानों में, मॉल्स पे, एरोड्रोम पर, एयरपोर्ट्स पर, स्टेशन पर या हिल स्टेशन पर, कहीं पर भी carelessly मत घूमिए। जहां पर भी घूमिए अकेले घूमिए, बच्चों को साथ लेकर लोगों से दूर रहिए, संक्रमण से बच्चों को दूर रहना सिखाइए। बहुत जरूरी है, बच्चे प्रोटेक्टेड नहीं है। अगर आप खुद मास्क पहनेंगे, ठीक से मास्क पहनेंगे, छह फुट की दूरी रखेंगे, तो डेफिनेटली बच्चे भी वो करना सीखेंगे। एक और चीज, आपकी उम्र के इम्यूनाइजेशन का जो स्केड्यूल है, जो परिपत्र है, जो नियम है, जिस उम्र पे जो वैक्सीन लेनी है समय पर, वो आप ले लीजिए। और आपके बच्चों की कोविड के अलावा जो वैक्सीन है उनको इग्नोर मत कीजिए। कई रोग ऐसे हैं जो वैक्सीन से, टीका लेने से कंट्रोल में रहते हैं, पोलियो से लेकर मिजल्स से लेकर मम्प्स रुबेला तक के सभी रोग। इसकी वैक्सीन बच्चों के लिए जरूरी है, नियमित तौर पे देते रहिए। खासतौर से इस साल इन्फ्लुएंजा की वैक्सीन मत भूलिए। और हर बार सिर्फ टीका ही काम लगता है ऐसा नहीं है, पूरी स्लीव्स के कपड़े पहनिए, मॉस्किटो रेपेलेंट क्रीम लगाइए और मॉस्किटो से बचे रहिए। ये भी बच्चों को और अपने आप को रोगों से बचाने का तरीका है। तो आज इस छोटे से वीडियो के साथ यहाँ पर ही रुकेंगे। अगले शुक्रवार को तीसरी लहर की बात करेंगे और अगले मंगलवार को जीवन शैली की बात करते वक्त हम बात करेंगे कि क्या शुगर स्मोकिंग से भी ज्यादा डरावनी चीज है या नहीं है, शुगर से कैसे बचे रहना या नहीं बचे रहना, शुगर से डरना जरूरी है क्या। तो एक बार फिर से lifestyle disease prevention YouTube channel की तरफ से आप सभी लोगों का सादर वंदन, प्रणाम, आभार। अगर आप lifestyle disease YouTube prevention YouTube channel के सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो बेल आइकॉन दबाइए, सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको ये वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो अन्य लोगों को भी ये फॉरवर्ड कीजिए और उन्हें भी इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए समझाइए। नमस्कार, स्टे सेफ, स्टे हेल्दी।